बच्चों के विवाह में देरी का कारण गुरु और शुक्र होते हैं। जिस प्रकार से लड़कियों के विवाह में विशेष तौर से अगर बृहस्पति कमज़ोर हैं, गुरु कमज़ोर हैं, तो उनका विवाह देरी से होगा। और जिन लड़कों के जन्म कुंडली में शुक्र कमज़ोर हैं उनका विवाह देरी से होगा। और अगर सातवें भाव में आपके शनि विराजमान हैं तो फिर लड़के और लड़की दोनों के ही विवाह में देरी होगी ही होगी। और जिनके गुरु और शुक्र मजबूत होते हैं और शनि सातवें भाव में नहीं होते, उनकी शादियां बहुत जल्दी हो जाती हैं। तो ऐसे में जब बच्चों के विवाह में देरी हो रही हो, बच्चों के विवाह योग ना बन रहे हों, उनकी जन्म कुंडली में विवाह दोष बना हुआ हो, तो बच्चों के शीघ्र विवाह के लिए माता-पिता परेशान हो जाते हैं बहुत सारे उपाय करते करते, लेकिन फिर भी विवाह हो नहीं पाता है। तो बच्चों के विवाह की देरी की परेशानी दूर करने के लिए एक बहुत ही चमत्कारी और शक्तिशाली दिन आ गया है, जिस दिन अगर आप एक छोटा सा भी काम कर लेंगे तो वो भी आपका सफल होगा। आपको उपाय बता रही हूँ कि इस दिन आपको क्या करना है, लेकिन उससे पहले नमस्कार, आप सबको मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ वीना शर्मा। अगर आप वीडियो पसंद करते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका सब्सक्राइब हमारी हिम्मत और हौसला है और आपका शेयर दूसरों के जीवन में खुशियां लाता है, तो आपके जीवन में भी खुशियां ज़रूर आती हैं। 6 जून को है गुरुवार का दिन और गुरुवार के दिन है अमावस्या, यानी कि गुरुवार के दिन आप विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी की पूजन करते हैं, बच्चों की जन्म कुंडली में गुरु स्ट्रॉन्ग करते हैं। अमावस्या के दिन आप शनि भगवान के उपाय वैसे भी कर सकते हैं, शंकर भगवान के उपाय आपको तुरंत फलीभूत होते हैं अमावस्या के दिन। और ये जो अमावस्या है ये बड़ अमावस्या है, भावुका अमावस्या है और इस दिन होती है शनि जयंती, यानी कि ज्येष्ठ मास की जो अमावस्या आती है उसमें शनि जयंती मनाई जाती है। शनि भगवान का जन्म हुआ था इस दिन, इसलिए इस दिन को शनि भगवान के निमित्त भी माना जाता है। तो आप शनि भगवान के निमित्त उस दिन एक छोटा सा काम करिएगा जिसमें बच्चों के गुरु भी स्ट्रांग हो जाएंगे, बच्चों के शुक्र भी स्ट्रांग होंगे और बच्चों के जितने भी जन्म कुंडली विवाह दोष है वो सारे एक साथ समाप्त हो जाएंगे। शनि जयंती के दिन आप इस उपाय को शाम को करिएगा। शाम को करने से पहले नहा लीजिएगा। और इसके साथ जुड़ी हुई जो बात है वो मैं ये भी कह रही हूँ कि इस उपाय को बिना किसी को बताए, बिना कोई प्रचार प्रसार किए चुपचाप आपको कर लेना है बच्चों के विवाह के लिए। और बच्चे खुद भी कर सकते हैं इस उपाय को, बहुत छोटा सा है, और माता-पिता को तो करना ही चाहिए बच्चों के शीघ्र विवाह के लिए। करना क्या होगा आपको, संध्या के समय जैसे ही शाम का समय हो जाए आपको आपके पूजा घर में बैठें या आपके बाहर कहीं भी बैठें, बैठकर पश्चिम दिशा की तरफ मुंह करके आपको एक काम करना होगा कि एक लेनी होगी कील। लोहे की जो कील मिलती है, छोटी हो बड़ी हो आप चिंता मत करना, लेकिन एक लोहे की कील होनी चाहिए। हाँ, इतना और कह देती हूँ, लोहे की कील नहीं हो, पुरानी किसी जगह पर उसे यूज़ किया गया हो, प्रयोग में लिया हो, फिर आप उसको प्रयोग में ना लें आगे। नई कील हो और अगर आपके पास ना हो तो एक छोटी सी कील बाज़ार से मंगवा लीजिएगा। वैसे भी कीलें हमारे घरों में काम आती ही रहती हैं, तो अगर आप मंगवा लेंगे दो चार पाँच रुपए की, तो उसमें से एक कील आपके इस उपाय के काम में आ जाएगी। एक कील ले लीजिएगा और इसके साथ ही लीजिएगा थोड़े से एक चम्मच भर काले तिल, एक चम्मच भर काले तिल लीजिएगा। जो आपके चाय वाला चम्मच होता है छोटा, वो सिर्फ एक चम्मच काले तिल ले लीजिएगा। और इसके साथ ही लेना है जो अगली चीज़ है वो लेनी होगी आपको आ, साबुन। एक साबुन लीजिएगा। आप कैसी भी साबुन ले सकते हैं, आप सस्ती ले लें, महंगी ले लें, आप छोटी ले लें, बड़ी ले लें, कैसी भी ले लें, कपड़े धोने वाली ले लें, नहाने वाली ले लें, जो भी साबुन आपको उपलब्ध हो, एक टिकिया साबुन की आपको ले लेना है इसके साथ। और साबुन, तिल और कील के साथ लीजिए एक छोटा सा फिटकरी का टुकड़ा। फिटकरी छोटा सा टुकड़ा लेना है आपको, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं लेना है, सामान्य सा टुकड़ा हो छोटा सा, इतना ले लीजिए। फिटकरी लेने के बाद एक लीजिए काला कपड़ा, छोटा सा हो बिल्कुल, रुमाल हो तो अच्छी बात है, रुमाल से भी छोटा हो तो अच्छी बात है। आपके घर में कोई काला कपड़ा पड़ा हो तो भी बहुत अच्छी बात है। हाँ, इतना देख लेना कि प्रयोग में लिया हुआ कपड़ा वो ना हो, काला कपड़ा ले लीजिएगा, उसमें ये सारी चीज़ें रख लीजिएगा। अब साबुन जब आप रख रहे हो तो जो कील है इस साबुन में गड्ढा दीजिएगा, यानी कि इसके अंदर चुभा देना है कील को, और इस सारी चीज़ों को आप काले कपड़े में बांध के एक गांठ लगा दीजिएगा। और गांठ लगाने के बाद अब जो बच्चा या बच्ची परेशान है विवाह की शादी को लेकर, जिसके विवाह में देरी हो रही है, जिसके विवाह योग नहीं बन पा रहा है, जिसकी उम्र लगातार बढ़ी जा रही है और रिश्ते आते ही नहीं हैं, आपको सबको मालूम है जब एक उम्र निकल जाती है शादी की, उसके बाद से रिश्ते आना मुश्किल हो जाते हैं। और जब रिश्ते आते हैं तो आप कितने भी योग्य हो, लेकिन आपके योग्य वो रिश्ता नहीं आता। फिर आपको लगता है कि हम इतने योग्य होते हुए भी, क्वालिफाइड होते हुए भी, सब कुछ होते हुए भी, है ना, फिर भी रिश्ता अच्छा हमारे लिए नहीं आ रहा है। ये सब होती है शनि की देरी के कारण, जो सातवें भाव में होते हैं। तो आप ये सारी चीज़ें लेकर उस बच्चे के सिर के ऊपर से सात बार इस पोटली को सीधा घुमाना है और एक बार उल्टा घुमाना है। सात बार सीधा और एक बार उल्टा, यानी कुल मिला के आठ बार घुमा दीजिएगा।
सात बार सीधा और एक बार उल्टा, आठ बार घुमा के और अब पश्चिम दिशा की तरफ मुंह कर लीजिएगा। हाँ, इतना और याद दिला दूं कि जिस बच्चे के सिर के ऊपर से आप घुमाएंगे उसका मुंह भी पश्चिम की तरफ होना चाहिए, आप तभी उसके सिर के ऊपर से घुमाएं। और बच्चा बच्ची अगर घर में ना हो तो कोई बात नहीं, फिर आप फ़ोटो रख लीजिएगा। फ़ोटो का मुंह भी, तस्वीर का चित्र का मुंह भी पश्चिम दिशा की तरफ होना चाहिए और उसके सिर के ऊपर से, फ़ोटो के ऊपर से आप सात बार घुमा लें। और घुमाने के बाद अब पश्चिम दिशा की तरफ फिर वापस आप मुंह कर लें और पोटली को हाथ में लेके बच्चों के शीघ्र विवाह की कामना करें। और शीघ्र विवाह की कामना करने के बाद आप शनि भगवान को याद करें। शनि भगवान जरूर देर सबेर करते हैं आपके हर कामों में, आपके जीवन में दुख लेके आते हैं, लेकिन वो आपके कर्मों का ही हिसाब किताब होता है। शनि भगवान खुद जो होते हैं वो खुद कभी भी आपको दुख नहीं देते हैं, वो देव कहलाते हैं, भगवान कहलाते हैं, है ना। वो कोई राक्षस नहीं है, जिस तरह से राहु केतु हैं उस तरह से नहीं है, वो देव हैं और देव कभी भी आपका बुरा नहीं करते हैं। आपके सिर्फ कर्मों के कारण ही ये सब विपदाएं, परेशानियां आती हैं। तो उनको भगवान हैं वो, उनको हाथ जोड़ के नमस्कार करें और बच्चों के शीघ्र विवाह की कामना करें। आप इतनी विनती प्रार्थना करने के बाद मन श्रद्धा भावना के साथ आप इस पोटली को ले जाएं शनि भगवान के मंदिर और शनि भगवान के मंदिर इस पोटली को छोड़ आएं। और मान लीजिए अगर आपके शनि भगवान का मंदिर पास में ना हो और बहता हुआ पानी हो तो बहते हुए पानी में प्रवाहित कर दें इसे। और ये दोनों ही बातें ना हों तो फिर कोई पीपल का पेड़ हो तो उसके नीचे उस दिन इसको छोड़ आएँ। पीपल के पेड़ में एक दीपक भी प्रज्वलित करके आएँ सरसों के तेल का उस दिन, और शनि भगवान के मंदिर में भी दीपक प्रज्वलित करें। ये करें ज़रूर, बच्चों का शीघ्र विवाह होगा। आप मन श्रद्धा भावना से करें। कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव जरूर लिखना, मनोकामना पूर्ण होगी। Thanks for watching.